Hello students, welcome to the PNT coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं vegetative propagation के बारे में। तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है स्टूडेंट्स कि vegetative propagation क्या है, राइट? तो vegetative propagation जो है एक मेथड है, मोड है, तरीका है, वे है असेक्सुअल reproduction का। एंड ये असेक्सुअल reproduction की जो मेथड है vegetative propagation, ये होती है सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स में। ओके, अब यहाँ पे ये जो वर्ड है vegetative propagation, इस वर्ड में इसका मीनिंग, डेफिनेशन सब छुपा हुआ है स्टूडेंट्स। देखिए वेजिटेटिव, वेजिटेटिव का मीनिंग क्या होता है? प्लांट्स। ओके, यानी कि ये सिर्फ और सिर्फ प्लांट्स में होता है। और ये जो वर्ड है प्रोपेगेशन, ये बना है प्रोपेग्यूल वर्ड से। किस वर्ड से बना हुआ है? प्रोपेग्यूल। प्रोपेग्यूल का मतलब क्या होता है? एक पार्ट, एक छोटा सा हिस्सा। देखिए इस चीज को मैं एकदम सिंपल तरीके से समझाता हूं स्टूडेंट्स। मान लीजिए एक प्लांट है, ओके, रोज का, गुलाब के फूल वाला जो प्लांट होता है वो प्लांट है। अगर मैं उसकी एक कली, एक बड, एक ब्रांच काट करके उसको अगर मैंने जमीन में लगा दिया, समझना इस चीज को, अगर मैंने उसको काट करके जमीन में लगा दिया तो क्या होता है? एक नया रोज का प्लांट वहां पे प्रोड्यूस हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे ये हमने एक हिस्सा लिए प्लांट का, कौन सा हिस्सा लिया, कौन सा टुकड़ा लिया, कौन सा पीस लिया, वो था अभी मैंने ब्रांच लिया, राइट। तो यहाँ पे जो एक चीज़ समझने की बात है, इस प्लांट का ये जो छोटी सी कली थी, जो ब्रांच थी, वो क्या है? प्रोपेग्यूल है, एक छोटा सा टुकड़ा है, छोटा सा हिस्सा है। ओके, तो अभी जरूरी है क्या कि जो हमने ये ब्रांच ली वो एक टाइप का क्या होगा? स्टेम होगा, तना होगा। तो स्टेम से ही होगा क्या? नहीं, आप उस प्लांट का कुछ भी हिस्सा हो सकता है, जैसे मान लीजिए रूट हो गया, स्टेम हो गया, लीफ हो गई, पत्ती हो गई। तो ये सारे क्या है, जैसे हमने बात की रूट, स्टेम, लीफ, ये सब क्या है? ये सब प्रोपेग्यूल है, हिस्से हैं किसके? प्लांट के। तो होता क्या है कि अगर कोई भी एक हिस्सा प्रोपेग्यूल उस प्लांट का उससे अलग हो जाता है और प्रोड्यूस करता है एक सेपरेट ऑर्गेनिज्म को, एक सेपरेट प्लांट को, तो उसको हम बोलते हैं प्रोपेगेशन। यानी कि प्रोपेग्यूल से, उस छोटे से हिस्से से एक ऑर्गेनिज्म को, यानी कि उस प्लांट का प्रोडक्शन होना, इस पूरी प्रोसेस को हम बोलते हैं प्रोपेगेशन। तो क्लियर है ये vegetative propagation क्या है? यानी कि प्लांट के किसी एक हिस्से या प्रोपेग्यूल से पूरे प्लांट का डेवलपमेंट, पूरे प्लांट का प्रोडक्शन, इस मेथड को हम बोलते हैं vegetative propagation. एंड ये vegetative propagation एक असेक्सुअल reproduction की एक मेथड होती है।
ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है? तो चलिए इसकी डेफिनेशन को समझते हैं। तो ये vegetative propagation जो है ये असेक्सुअल reproduction की एक मेथड है जो कि प्लांट्स में होती है। एंड यहाँ पे इनके वेजिटेटिव पार्ट्स, वेजिटेटिव पार्ट्स मतलब रूट हो गया, स्टेम हो गया, लीव्स हो गई, ये एक नए प्लांट को राइज करते हैं, बर्थ करते हैं, डेवलप करते हैं, प्रोड्यूस करते हैं। ओके, इतना क्लियर है? तो यही है vegetative propagation, यानी कि किसी भी प्लांट के एक हिस्से से, जैसे कि रूट, स्टेम या लीव, इनके थ्रू अगर एक नया प्लांट प्रोड्यूस हो रहा है तो इस पूरी असेक्सुअल reproduction की मेथड को बोला गया है vegetative propagation. एंड ये vegetative propagation दो टाइप से होता है स्टूडेंट्स, एक होता है natural vegetative propagation and second होता है आर्टिफिशियल vegetative propagation. अब देखिए, वैसे तो इन दोनों टॉपिक को हम इन डिटेल में आगे आने वाले वीडियो में पढ़ने वाले हैं, बट एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन। नेचुरल का मतलब क्या होता है? जो खुद ही हो, उसमें ह्यूमन बींग्स का, इंसानों का कोई भी रोल नहीं होना चाहिए। तो जो खुद ही, यानी कि कोई भी एक प्लांट की पत्ती नीचे गिर गई या उसका कोई स्टेम एक्सीडेंटली टूट कर कहीं गिर गया, कुछ हो गया, या रूट हो गई, उस अलग हुए पार्ट से अगर एक नया प्लांट प्रोड्यूस होता है तो उसको हम बोलते हैं नेचुरल vegetative propagation. लेकिन आर्टिफिशियल में क्या होता है कि ह्यूमन बींग्स का एफर्ट बहुत जरूरी है, इंसान को कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, वो कुछ एक्सपेरिमेंट करेगा, कुछ प्लांट्स को उसकी ब्रांचेस को कट करेगा, कुछ रूट से एक्सपेरिमेंट करेगा, कुछ स्टेम से एक्सपेरिमेंट करेगा। तो ये सारे एक्सपेरिमेंट, उनकी मेथड्स के नाम हम एनीवेज आगे आने वाले वीडियो में पढ़ने वाले हैं। बस फिलहाल आपको इतना पता होना चाहिए कि vegetative propagation दो टाइप का होता है, natural vegetative propagation and artificial vegetative propagation. Okay students, I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।